चलिए रोज़ के आलू की सब्ज़ी को एक नया स्वाद देते हैं, बहुत ही कम मसालों के साथ जो बनता है और खाने में बहुत टेस्टी होता है, बनाने में भी बहुत ही आसान होता है। इसे छोटे बड़े सब बहुत ही आराम से खाएंगे। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Deshi Various Food में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा। यहाँ पर मैंने पाँच मीडियम साइज़ के नए आलू लिए हैं और उसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब चलिए मसाला देख लेते हैं जिसे हमें पीसना है। मैंने यहाँ पर आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच Black pepper, सात से आठ हरी मिर्च, एक मीडियम साइज़ का प्याज, आठ से नौ लहसुन छील कर लिया है और एक छोटा सा टमाटर लिया है। प्लेट में जितना भी मसाला है उनको हम एक जार में ले लेंगे और इसका एक फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। टमाटर को मैंने साइड में कर लिया है क्योंकि उसका पेस्ट नहीं बनाना है, उसको चॉप करके यूज़ करेंगे। मैंने सब्जी में ग्रीन चिली का स्पाइसेस यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो रेड चिली का भी स्पाइसेस यूज़ कर सकते हैं। जो मसाला पीस रहे हैं हम, बस वही मसाला है हमारे सब्जी के लिए। देख रहे हैं आप कितना कम मसाला है, पर इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है सब्जी का। आप ये रेसिपी ज़रूर बना के देखिएगा। फिर मैंने एक कढ़ाई ले लिया है, कढ़ाई में सरसों का तेल डाल रही हूँ और यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई भी Cooking oil यूज़ कर सकते हैं। तेल जब अच्छा गर्म हो गया है तब मैं इसमें फ़ोरन डाल रही हूँ। फ़ोरन में मैं यहाँ पर मिर्ची और मेथी डाल रही हूँ। मिर्ची और मेथी अच्छे से चटक गया था तब मैं इसमें जो कट किया हुआ आलू है उसको डाल रही हूँ। यहाँ पर हम नए आलू यूज़ कर रहे हैं तो आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो कढ़ाई है और तेल है ना बहुत ज़्यादा अच्छे से हीट हो जाना चाहिए, नहीं तो क्या होता है ना कि जो आलू है ना बहुत ज़्यादा चिपकने लगता है। आलू डालने के बाद मैं उसको अच्छे से चला ले रही हूँ और आलू को पकने के लिए पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ दे रही हूँ। पाँच से छः मिनट के बाद मैं एक बार ढक्कन हटाकर आलू को अच्छे से चला ले रही हूँ। यहाँ पर आलू नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब कढ़ाई और तेल बहुत ही अच्छे से हीट हो गया था। यहाँ पर मैं अब स्पाइसेस ऐड कर रही हूँ, जैसे हल्दी और स्वाद अनुसार नमक। इन सभी को डालकर मैं अच्छे से चला ले रही हूँ और इसको लाल भुंजाने के लिए मैं छः से सात मिनट का मिनट के लिए ढक कर छोड़ दे रही हूँ। बीच बीच में मैंने आलू को अच्छे से चलाया था। सात मिनट बाद हमारा जो आलू है ना वो बहुत ही अच्छे से भुंजा गया है। तो अब मैं इसमें मसाला ऐड करूँगी। यहाँ पर वही मसाला ऐड कर रहे हैं जिसे हमने पीसा था। अगर आपको सब्जी में ग्रीन चिली का स्पाइसेस नहीं चाहिए तो आप इसी समय रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर जो एक टमाटर था उसको रफली चॉप्ड करके ऐड किया है। इन सबको अच्छे से चला लेने के बाद मैं यहाँ पर धनिया पत्ता डाल रही हूँ। आप भी मसाला के समय ही धनिया पत्ता डालिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है सब्जी में। इन सबको अच्छे से चला लेने के बाद मैं इसको पकने के लिए छोड़ दे रही हूँ छः से सात मिनट के लिए सिम आँच में। मसाला डालने के बाद आप गैस का फ्लेम थोड़ा सिम रखिएगा, इससे क्या होता है आलू में पूरा मसाले का फ्लेवर आ जाता है। छः से सात मिनट के बाद जो मसाले में एक्स्ट्रा पानी था वो ख़त्म हो गया है। अब मैं मसाला को भूंजने के लिए चार से पाँच मिनट के लिए ढककर छोड़ दे रही हूँ।
चार से पाँच मिनट के बाद मैं एक बार ढक्कन हटा के देख रही हूँ। यहाँ पर जो मसाला है वो एटी परसेंट के करीब अच्छे से कुक हो गया है, तो मैं इसको अच्छे से चला ले रही हूँ। यहाँ पर मसाला का भूनना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि हमने कच्चा मसाला यूज़ किया है, इसलिए मसाला को भुनाना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर मैं इसको छः से सात मिनट के लिए बिना ढके छोड़ दे रही हूँ। यहाँ पर जो मसाला है छः सात मिनट बाद बहुत ही अच्छे से भुंजा गया है क्योंकि किनारे किनारे तेल दिख रहा है। हमारा आलू का सब्जी बनके तैयार है। आप चाहें तो इस तरह से भी आलू का सब्जी को सर्व कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर दो से तीन चम्मच के करीब पानी ऐड करूँगी ताकि जितना भी मसाला कढ़ाई में चिपका हुआ है ना वो आलू में अच्छे से कोटेड हो जाए। और इसको दो तीन मिनट के बाद अच्छे से चलाने के बाद हमारा आलू का सब्जी बनके तैयार है। आप भी इस रेसिपी के साथ अपने घर में आलू की सब्जी ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। और अगर ये लेफ़्ट ओवर आलू का सब्ज़ी बच जाए ना तो आप इसका सैंडविच बना सकते हैं, आलू का भी पराठा बना सकते हैं। आपको ये रेसिपी कैसे लगा प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय।